सिंथेटिक रॉनिंग ट्रेक का जो सबसे मेन मटेलील होता है वोता है एपी डियाइम जो रबर इसी से सिंथेटिक ट्रेक तयार होता है बनके देख सकते हैं आप सबसे पहले तो है 400 मिटर जो ट्रेक होता है पूरा उसके ओपर नौर्मल जो हमारे डामर की सटक होती है वो तैयार की जाती है रोड देख सकते हैं बिल्कुल जो है फ्लैट सर्फेस में है ये तो आपने जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए आगे नई नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में आपके लिए लाता रहूंगा वर्काउट से जुड़ी वी वीडियो भी आपके लिए लाऊंगा मैं देख सकते हैं आप जो लेबर है वो ट्र बहुत ही जो देजी से लग आप कहरें और है देखे आप जो यह रैड ब्रकाइं कल है यह विचाए जाता है है इसको बात मैं युक्ल वाइपर आप किया जारा है ब्लेटि अले कुल समदल फिर इसके ओपर जो एपीडियेम जो रबर है ब्लैक छोटे-छोटे ये सिंथेटिक रबर होते है इसके उपर भी इसको बिल्कुल समतल तरीके से बिचाया जाता है देख सकते आप एक लेवर है जो लगा हुआ है बिल्कुल इसको वाइपर से फ्लैट करने बिल्कुल बराबर ताकि ये उबड़ खाबड़ उपर नीचे ना हो बहुती ध्यान से ये जो है काम किया जाता है इसमें ये देख सकते हैं आप ब्लैक कलर का रबर है ये बिचाया जा रहा है रोड के उपर इसका सेकिंड प्रोसेस है ये इसी तरीके से होता है जो ये सिंथेटिक ट्रैक आगे देखिये आप कि हर को इस काम को नहीं कर सकता इसपर्ट की जरुद होती है इसमें इस काम के लिए जो है बहुत जाद एक्सपर्ट होना चाहिए एक्सपरियंस चाहिए इसके लिए देखिये आप तो इस तरीके से जो है तैयार होता है हमारा सिंथेटिक रणिंग ट्रैक दोनों तरफ से जो रबर डाला जा रहा है इसके बाद में इसके ओपर दूसरी लेयर और चड़ाई जाएगी कि किस तरीके का मारको सिंथेटिक ट्रैक भूट रन्के अब तो आने लगे बिली उ कलर का पिंग कलर का बिली उ कलर का पर जो जैपर का ट्रैक बनने जा रहा है वो बिली उ स्काइब्लू कलर का होगा बनके तयार अब इसके ओपर जो बलैक था रबर इसके ऑपर से जो है साफ किया जा रहा है क्योंकि इसके उफिल कलर की जो है क्लिख शब से वीडिया कम उन्षाद गहीं गई और भी चाहरी दोलगा, TRUK में लेख जाया पार्किंग करके तयार हो गया है तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको आगे शेयर कीजिए और लाइक कीजिए तो आपको पता लग गया है इस तरी के से जो है रानिंग ट्रैक एक बन के तयार होता है ये पैकेट आते है 25-25 केजी के इनी में जो है रबर आता है ठेंक यू सो मच